अगर मैं आपसे कहूँ कि एक बटन दबाते ही एक Electric Scooter कन्वर्ट हो जाए Three Wheeler में और अगले ही पल बटन दबाने के साथ ही Three Wheeler से टू व्हीलर में कन्वर्ट हो जाए, तो आप कहोगे कि मैं कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा हूँ। लेकिन ये बात बिल्कुल सच है और आज के video का टॉपिक ये Electric Scooter ही होने जा रहा है। जैसे कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में कई कंपनियां अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स कर रही हैं ताकि लोगों की जिंदगी आसान हो सके और साथ ही कम कीमत में उन्हें ज्यादा बेहतर व्हीकल मिल सके। तो इसी कड़ी में अब Hero का नाम जुड़ गया है। दरअसल Hero ने अपना एक ऐसा इलेक्ट्रिक व्हीकल शोकेस किया है जो Three Wheeler और टू व्हीलर दोनों का ही काम करता है। अगर मैं आसान शब्दों में कहूं तो ये Three Wheeler टू व्हीलर में कन्वर्ट हो जाता है। और इतना ही नहीं, ये एक कार्गो Three Wheeler है जिसके ऊपर सामान को आसानी से लाया और ले जाया जा सकता है। Hero ने इस अनोखे व्हीकल को सर्ज का नाम दिया है। वहीं इस व्हीकल की ये Surge S32 सीरीज है, जहां Surge S32 दुनिया का पहला क्लास शिफ्टिंग व्हीकल होगा जो उपयोगकर्ताओं को कमाई करने के साथ उसकी जीवन शैली को भी बेहतर बनाएगा। आप video देखकर इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितना जबरदस्त टेक्नोलॉजी वाला व्हीकल है। हालांकि फिलहाल कंपनी ने इसकी कीमत और लॉन्चिंग डेट को लेकर कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन इसको देखने के बाद मैं ये कह सकता हूं कि जैसे ही ये स्कूटर लॉन्च होएगा ये काफी लोगों को पसंद आने वाला है। चलिए अब जान लेते हैं इस स्कूटर के बारे में थोड़ा और डिटेल में। तो इस कार्गो Three Wheeler के अंदर ही टू व्हीलर या फिर एक स्कूटर छिपा रहता है। देखने में ये एक आम Three Wheeler की तरह दिखता है। इसकी फ्रंट सीट पर दो लोगों के बैठने की जगह दी गई है, लेकिन जब इसमें से स्कूटर बाहर आता है तब इसमें सीटिंग कैपेसिटी स्कूटर की सीट पर शिफ्ट हो जाती है। यहाँ पर आपको बता दूं कि Three Wheeler से इसे टू व्हीलर बनने में मात्र तीन मिनट्स का ही वक्त लगता है और साथ ही इसमें एडेप्टिव कंट्रोल और सेफ ऑपरेशंस के लिए बटन दिए गए हैं, जिनकी सहायता से इसे किसी भी एरिया में कन्वर्ट किया जा सकता है। वहीं बात करूं इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की, तो Surge S32 में Three Wheeler और टू व्हीलर के लिए अलग-अलग पैरामीटर्स दिए गए हैं। जब ये Three Wheeler रहता है तब इसमें 10 किलोवाट की पावर मिलती है, जिसके लिए इसमें 11 किलोवाट आवर की बैटरी दी गई है, जिसकी सहायता से इस Electric Three Wheeler को 50 किलोमीटर पर आवर की Top Speed पर दौड़ाया जा सकता है। साथ ही ये Electric Three Wheeler अपने ऊपर 500 किलोग्राम तक का वजन उठा सकता है। अब बात करूं इसके टू व्हीलर पैरामीटर की, तो इसमें 3 किलोवाट की पावर मिलती है, जिसके लिए इसमें 3.5 किलोवाट आवर की बैटरी दी गई है। वहीं ये स्कूटर में कन्वर्ट होने के बाद 60 किलोमीटर पर आवर की Top Speed पर आसानी से दौड़ सकता है। तो गाइज है ना ये बड़े कमाल की खबर, जहां इस Electric Three Wheeler को कार्गो ढोने के काम पर लाया जा सकता है और जरूरत पड़ने पर इसे एक टू व्हीलर की तरह भी यूज किया जा सकता है। ये तो वही बात हो गई कि आम के आम और गुठलियों के दाम, यानी कि सामान भी ढो लिया और जब जरूरत पड़ी तो एक टू व्हीलर की तरह भी इसको यूज कर लिया। तो गाइज ये थी Hero Surge S32 के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये video पसंद आया होगा और अगर video पसंद आया है तो video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड डे।